Hello everyone and welcome to the whiteboard classes So, अब हम करेंगे mixture and allegation का set number 11 So, इस वीडियो में मैं आपको एक अलग different method बताऊँगा mixture and allegation के questions को करने का ये method हर question में नहीं लगेगा लेकिन कुछ ऐसे questions होते हैं जिसमें बहुत time लग जाता है वहाँ पर ये method काफी जादा आपको help करेगा अब ही तक ये method मैंने अपने किसी भी वीडियो में नहीं बताया है So, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि उन questions को किस तरीके से approach करना है ठीक और दूसरी चीज़ मैं इस वीडियो में नीचे comments में एक PDF upload कर रहा हूँ इस PDF में total आपके 50 questions है और काफी अच्छे miscellaneous questions है ठीक है Mostly मैंने क्या करा है इन questions को allegation से solve करने की कोशिश की है ठीक है जादा तर आपको questions मिलेंगे mixture and allegation के ठीक है और मैंने हर एक question को allegation rule से solve करने की कोशिश की है Mostly questions को बता रहा हूँ ठीक है और उनके अलग-अलग different methods भी अगर किसी question में लगता है अच्छा method है तो उसको भी मैंने वहाँ पर show कर रहा है ठीक है questions with solution की ये PDF है तो इन 50 questions को आप try जरूर करिएगा अगर आपको कोई भी question या उसका solution समझ में नहीं आता है तो मुझे comment करके जरूर बताईएगा मैं उसको समझाने की कोशिश करूँगा ठीक है तो देखते हैं इस वीडियो में questions क्या है पहला question क्या दिया हूँ है पहले question में दिया हूँ है दो vessel है Two vessels contain mixture of milk and water in the ratio 5 is to 1 and 9 is to 1 ठीक है I hope यह question आपको समझ में आ गया होगा और आप इसको करना भी जानते होगे बट आप सीख लीजी कि आपको इसको अलग method से कैसे करना है question में क्या बुल लगया है कि दो हमारे पास क्या है vessels है ठीक है उसमें milk और water का ratio दिया हूँ है milk और water का ratio दिया हूँ है क्या माले ते पहला हमारा vessel है A दूसरा हमारा vessel है B पहले में means A में milk और water का ratio क्या है 5 is to 1 है ठीक है और दूसरे में milk और water का ratio क्या है 9 is to 1 है ठीक है पहले में क्या है 5 is to 1 है milk और water का ratio और दूसरे में क्या है 9 is to 1 है water का ratio ठीक है और उसने क्या बोला है कि उनको मिलाए गया किस ratio में 1 इस-to-5 means इसका 1 part लिया गया और इसका 5 part लिया गया ठीक है इसका 1 part लिया गया और इसका 5 part लिया गया उसके बाद जो हमें mixture बना उसमें milk और water का ratio क्या होगा हमसे ये चीज पूछे गए तो इस question को करने के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहली चीज़ आपको क्या करना है अगर हम vessel A की बात करें तो total यहाँ पर quantity कितनी है 5 प्लस 1 means 6 यहाँ पर quantity देखें तो यहाँ पर quantity कितनी है 9 प्लस 1 10 कितनी है यहाँ पर 6 है यहाँ पर कितनी है 10 है ठीक है तो सबसे पहली चीज़ आपको क्या करनी है इन दोनों का LCM लेना है इन दोनों का LCM लेना है अगर हम LCM लेंगे तो क्या आएगा 30 आएगा ठीक है आप क्या देखना है हमें कि यह 30 A में कैसे बन सकता है अगर हम इस 6 में 5 का multiply करा दे और इस 10 में अगर हम 3 का multiply करा दे 6 में हम क्या करें 5 का multiply करें और 10 में हम क्या करें 3 का multiply करा दी तो हमारे पस क्या आ जाएगा 30 आ जाएगा ठीक है और हम क्या करें इसमें हमने इसका part लिया था 1 और इसका part लिया था 5 तो आप इन इनका multiply और करा दी means यहाँ पर 1 का multiply और यहाँ पर 5 का multiply आप और करा दीजे ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर total देखें, तो इस 6 में 5 और 1 का multiply हुआ है, और इस 10 में 3 और 5 का multiply हुआ है, ठीक है अब आप पो क्या करता है, simple एक चीज करने है क्या, यह क्या है 5 into 1 means 5 और यह क्या है 3 into 5 means 15 अब इस ratio में 5 का multiply कराई है और इस ratio में 15 का multiply कराई है ठीक है, यह आपको लंबा method लग रहा होगा, बड़ बिल्कुल भी लंबा नहीं है, आप इसको आराम से कर सकते हैं ठीक है, समझाने में में मिरको time लग रहा है तो अगर मैं total देखूं तो यह कितना देखा, 5 into 5 into, 5 means 25 plus 5 into sorry, 9 into 15 means, 1, 35 ठीक, और अगर हम इसका ratio लेगे तो यह आ जागा, 5 plus 15 तो अगर हम इसका ratio लेए तो यह कितना होगा, 0, 1, 6 1, यह कितना होगा, 20 तो यहां से इसका ratio क्या होगा, इसका ratio है 8 is to 1 क्या है इसका ratio, 8 is to 1 8 is to 1 अगर हम देखेंगे तो पहला वाला मारा क्या होगा सही answer होगा ठीक है इसका answer क्या होगा 8 is to 1 फिर से इसको समझाता हूँ तोड़ टाइम लगीगा समझने में बट अगर आप इसको सीख गए तो आप इन questions को बहुत जल्दी कर लेंगे ठीक है देखिए क्या है सबसे पहली चीज़ आपको क्या करनी है इन दोनों को add करना है उसको यहां लिखना है इन दोनों को add करना है उसको यहां लिखना है इन दोनों का LCM लेना है अब यह LCM कैसे बन सकता है तो इसमें उसका multiply कराईए इसमें उसका multiply कराईए फिर इसके वाद अगर दिया हुआ है क्या कि इसका ratio और इसका ratio किसमें दिया हुआ है 1 इस टू 5 में है तो 1 और 5 का multiply करा दिजे ये total किता बना 5 ये total किता बना 15 तो इस 5 का multiply इसमें करा दिजे इस 15 का multiply इसमें करा दिजे आपको answer मिल जाएगा इननों को जब हम add कर देंगे तो ठीक है समझ मैं है next question और देखते हैं क्या है अब यहाँ पर जितने भी questions आप उन sub questions को कर लेंगे तो आपको यह method एक जितम से समझ मैं जाएगा ठीक देखते है second question क्या है उसने बोलाए कि क्या है दो आलाए है A और B जिसमें gold और silver दिया हुआ है इस इस ratio में ठीक है A third alloy C is formed by mixing A and B in the ratio 2 to 3 find the percentage of silver in alloy C so यह भी question वैसे ही है क्या दिया हुआ है कि दो आलाए है A और B उसमें gold और silver किस ratio में है A में है 1 is to 2 में और B में है 1 is to 3 में ठीक है इन दोनों को मिलाए गया और उसे C बना इन दोनों को मिलाए गया और उसे क्या बना C बना A को जो मिलाए गया वो कितना part मिलाए गया 2 और B को 3 part यह दिया हुआ है 2 to 3 part में मिलाए गया, ठीक है, हमसे पूचा गया है, जो final mixture बनेगा, उसमें silver का percentage क्या होगा, simple यह चीज पूचिए, तो हम इसको वैसे ही कह रहेंगे, सबसे बहली चीज क्या, इन दोनको add करा 3, इन दोनको add करा 4, इन दोनको LCM 12, 12 कैसे बनेगा, 3 into 4, 12 कैसे बनेगा, 4 into 3, ठीक है, अब इसका ratio क्या था, ये 2 पार्ट मिलाए गया था, ये 3 पार्ट मिलाए गया था, ये total कितना हुआ, 8, यह total कितना हुए 9, यहाँ पर आप 8 का multiply कराी है, यहाँ पर आप 9 का multiply कराी है, यह कितना हुँआ हुआ? 8 plus 9, 17, यह कितना हुआ? 16, 21 e, 43 गतना हुआ? 43 हुआ, अब द면 silver का part क्या है, gold का 파t क्या है? तो अगर आप बूज़ू कि silver, टो टोटल में कितना है, तो क्या होगा? 43 divided by total कितना होगा 17 plus 43 means कितना 60 into 100 ठीक है यह कितना हो कि 3 part यह कितना हो 5 part यह कितना हो कि 15 वर्ट कहरी 215 by 3% कितना है 215 by 3% means कौन सा थर्ड वाला हमारे क्या हो जाएगा सही अंसर हो जाएगा ठीक है I hope सबाज में होगा next question दिखते है next question कितना है there are two alloys A and B alloy A contain zinc, copper and silver as 80%, 15% and 5% respectively whereas alloy B contains the same metal with percentage 70 20 and 10% respectively if these two alloys are made such that the resultant will contain 8% silver what is the ratio of these three metals in the resultant alloy okay so यह भी question उसी से हो जाएगा किस तरीक से हो जाएगा यह देखते है उसने क्या वाला कि दो वाला है A और B अगर हम देखे है zinc, copper और silver जो दिया हो है उसका percentage दिया हो है means यह दिया हो है कितना 80% 15% और 5% तीक है इसी तरह से B में अगर हम देखें तो यह दिए हो है 70% यह दिए 20% और यह दिया कितना 10% सब्सक्राइब निकाल सकते हैं इन सब्सक्राइब यह आया किसमें A में, अगर हम B में देखें तो कितना आएगा, 7, ratio 2, ratio 1, कितना है, 7, ratio 2, ratio 1, अल्राइट, तो अगर हम अब इसी तरीके से करेंगे, तो कैसे कर सकते हैं, सबसे पहली चीज हमें क्या पता करना होगा, सबसे पहली चीज, इसने क्या बोला है, यहाँ पर हमें य यह ratio नहीं पता है, कि यह A और B किस ratio में मिलाएगे थे, हमें यह चीज नहीं पता है, क्या, कि यह A का कितना पाट लिया गया था, और B का कितना पाट लिया गया था, हमें यहाँ पर यह चीज पता नहीं है, तो यह चीज पता करने के लिए हम क्या यूज करेंगे, यह थर् इसमें allegation rule use करेंगे, कैसे, अगर हम पहले पार्ट में देखें, means A में कितना silver है, हमारा 5% है, ठीक है, यह किसमें A में, और B में देखें, तो B में कितना है, 10% है, ठीक है, B में कितना है, 10% है, जब इन दोन को मिलाए गया, तो हमें C बिला, और C में silver कितना है, इसने यहां द सकते हैं, इसमें से सब्स्राइट करें, इसमें से सब्स्राइट करें, इन दोनको सब्स्राइट करेंगे, तो 2% हैगा, इन दोनको सब्स्राइट करेंगे, तो 3% हैगा, इसका मतलब, यह 2 is to 3 के ratio में मिलाए गयते, A और B, 2 is to 3 के ratio में मिलाए गयते, तो हम यहां से लिख सक टू और थ्री पार्ट में ठीक है, जिंक, कॉपर और सिल्वर था, इसका रेशियो कहा था, 16, 3, 1, और इसका रेशियो कहा था, 7, 2, 1, इन सब को एड करा थो कितना है, 20, इन सब को एड करा थो कितना है, 10 आया, इननों का LCM क्या होगा, 20 होगा, ये कैसे बन सकता है, 20 इंटू 1 और ये कैसे बन सकता है, 10 इंटू 2, ठीक है, एका पार्ट करता लिया गया था, 2, तो इंटू 2, और बी का पार्ट करता लिया गया था, 3, तो इंटू 3, इसमें टोटल कितना मल्टिप्लाय हुए, 2 का, इसमें टोटल मल्टिप्लाय किसका हुए, 6 का, इसमें हम मल्टिप्ल 222 प्लस, यह कतना जाएगा , Сक तर्फरिटीट रEIGHT, 6 35 इं और 6 ऑर ऐधिर्टी स्रफिटी टू मिस थर्टी एट रएट, 6 ऑर टू१र 16 ऐट यह हो श्रेइट क्यों ब्सरी, इसब्सक्राइब एक चीज़ हमने मिस्टेक कर दे क्या, कि यहाँ पर 16 का मिल्लिप्लिया यहाँ नहीं है 6 का मिल्लिप्लिया हिया 6 ठीके तो यह कीज़ेगा 6 और 12 18 यहाँ पर भी यह 6 का मुल्थिप्लिया हिया crispy 2 6 क्ते हिए 8 हिज़ेगा तो इसका ratio अगर हम देखें तो कितना आएगा यह जाएगा 4 यह जाएगा 9 और यह जाएगा कितना यह जाएगा 37 तो ratio क्या हो जाएगा 37 ratio 9, ratio 4 ठीक है यह हमारा क्या हो जाएगा, answer हो जाएगा इसका, alright, next question देखते हैं, next question क्या गिए बिन है, कि 3 container having mixture of milk and water in the ratio, यह if the capacity of the containers are in the ratio, 5 is to 4 is to 5, final ratio of milk and water, if the 3 containers are mixed, okay, so, यह question काफी easy होता है, but हम mostly क्या करते है, इसको ratio में लेकर करते है, किस तरीके से, यह 1 by 4 into 5 plus 3 by 8 into 4 plus 5 by 12 into 5, divide करते हैं, फिर इसके बाद इसको ratio में लेकर करते हैं, ऐसे करने से क्याता है, हमारा थोड़ा time taken आगा यहाता है, तो इसको हम अभी वाले method से करेंगे, जो हम अभी सीखा है वो किस तरी करेंगे, देखिए हम लेते हैं, तीन container है, A, B और C, ठीक है, और हम देखिए, इसमें, milk और water का ratio क्या दिया हुआ है, 1, 3 3, 5 और 5, 2 5, 7, sorry, चीक है, तो सबसे पहले चीज़ हम क्या करेंगे, 4, 8 और 12, इन सब का LCM कितना हो जाएगा, 12 sorry, 24 हो जाएगा, 24 कैसे बनेगा, 4 into 6, 8 into 3, 12 into 2, all right, और उसने क्या बोलाएगा है, कि ये तीनों container जो है, उनकी capacity कितनी है, 5, 4 और 5 है, तो हम वही चीज़ करेंगे क्या, into 5, into 4, into 5, ठीक है, ये करता होगा, ये करता होगा, ये करता होगा, total, ये करता होगा, total, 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 10, ठीक है, तो हम वही चीज़ करेंगे क्या, into 30, into 30, into 12, into 12, into 10, into 10, ठीक है, ये करता होगा, 30, plus 36, means 66, plus 50, plus 50 हमारा किता होगा, 66 plus 51, 16, किता होगा, ये, 116 होगा, ठीक है, इसी तरह चाहिए, अगर हम इसको देखे तो, 90, 90 plus 60, means 150, 150 plus 70, 150 plus 70 होजाएगा, हमारा कितना, ये होजाएगा, हमारा, 220, ठीक है, तो जब हम इसका ratio लेगे, तो हमारा पास answer किया आएगा, ये होजाएगा, 29, और ये हमारा पास कितना आजाएगा, ये जाएगा, 44, तो answer कितना आजाएगा, 29 ratio, 44 is the right answer, ठीक है, I hope आपको अभी ये method समझ में आगया होगा, तो अगर हम next question को देखेंगे, तो next question भी हमारा इसी तरीके से होगा, किस तरीके से देखेंगे, उसने के बोड़ा है, 2 solution contain 3 ingredients, A, B, C, solution 1 में क्या है, A, B, C का ratio ये है, second में क्या है, ये ratio है, दोनों को इस ratio में मिलाएगा, हम से पूछेगे, percentage of B, इन the final solution, ठीक है, तो हम इसको किस तरीके से देखेंगे, A, B, और C यहाँ पर है, solution 1 ये है, solution 2 ये है, इसमें अगर हम देखें, तो इसका ratio क्या है, 1 is to 2 is to 3, और इसका ratio क्या है, 2 is to 3 is to 4, ये total कितना हुआ, 6, ये total कितना हुआ, ये वा 6 और 3, 9, ठीक है, अगर हम देखें, इनका ratio क्या था, ये किस ratio में मिला गया थे, 7 is to 40, 12 के ratio में मिला गया थे, तो into 7 और into 12, ठीक है, ये कितना होगे, total 21, और ये total कितना होगया, ये होगे, total 24, ठीक है, तो into 21, into 21, into 24, into 24, ये कितना होगे, ये होगे 21 plus, 48 means how much, 9, 69, और अगर हम इसको देखें, तो 2, 4, प्लस, ये जाए, कितना होगे, 12, 1, carry, 2, 6, 7, तो ये कितना होगे, 4, 11, ठीक, तो हम से क्या पूचा गया, हम से पूचा गया, कि B का part कितना होगा, B का percentage क्या होगा, तो अगर हम B को देखें, तो बी टूटल कितना रहा है, 11, 4, कितना रहा है, 11, 4, ठीक, इसको हमने लिया ही नहीं, 21, ये होगा, 24, ठीक, कितना होगे, 21, और ये कितना होगा, 24, तो अगर हम इसको देखें, तो ये कितना होगा, ये होगा, 63, और ये कितना होगा, 16, 1, carry, तो हमें यह क्या कर रहा होगा कि वन वन फॉर मेंस बी टोटल का कितना पर्संटेज है तो अगर हम इन तीनों को एड कर देंगे तो यहां पर लेकेंगे और इंटू हंड़ेट कर देंगे तो हमारे पास क्या जाएगा इसका राइट आंसर आजाएगा ठीक है किस तरीके से हमें इस अप्रोच को लेना है और को सॉल्व करना है ठीक है जो मैंने आपको पेडियेफ नीचे दी है उसको जरूर सॉल्व करिएगा वो कॉस्षिंस काफी अच्छे है अलग-अलग टाइप के आपको प्रॉफिट एंड लॉस के भी कॉस्षिंस मिल जाएंगे के एवरेज के कुश्षिंस भी मिल जाएंगे मिक्षिंट अफना एलिकेशन के कुश्षिंस मिलेंगे ही मिलेंगे और अगर आपको कहीं भी कोई किसी भी तरीका डाउट हो तो जरूर में से पूचिएगा थैंक यू सॉमच